दोस्तों, मैंने जो है CFCR निकालने की तीनों कंडीशनें लिख दी हैं। पहली कंडीशन ये है कि अगर आपका एवरेज वेट दो किलो से ऊपर है, मान लीजिए कि आपका एवरेज वेट ढाई किलो है और आपका F C R one point seven है तो देखिए दोस्तों, आपका एवरेज वेट दो किलो से प्लस होने में आपका जो है CFCR घट जाएगा। देख लीजिए, एवरेज वेट ढाई किलो में आपका CFCR आ रहा है one point five seven five का। अब हम दूसरी कंडीशन देखते हैं कि एवरेज वेट हमने माना दो किलो, तो देखिए दोस्तों, दो में से दो को घटा, घटाया तो क्या आया हमारा जीरो, जीरो में जीरो में हमने चार का भाग दिया तो हमारा क्या आया उत्तर जीरो। अब जीरो को हम वन पॉइंट सेवन से अगर प्लस करते हैं तो हमारा FCR क्या रहा वन पॉइंट सेवन, मतलब कि अगर एवरेज वेट दो किलो और रहा तो जो एक्चुअल जो FCR आया वही हमारा CFCR रहेगा। अब अब हम जो तीसरी जो कंडीशन है, हम तीसरी कंडीशन देखें कि एवरेज वेट अगर मान लो दो किलो से कम रहा, तो दो किलो से कम रहा, मान लीजिए कि आपका एवरेज वेट रहा उन्नीस सौ ग्राम, तो अगर हम दो किलो में से उन्नीस सौ ग्राम अगर माइनस करेंगे तो हमारा जो आएगा उत्तर जीरो पॉइंट वन। अब जीरो पॉइंट वन में हम चार से भाग करेंगे तो हमारा जो उत्तर आएगा zero point zero one two five. अब इसमें जो हमारा जो एक्चुअल है, जो FCR है, उस FCR को हम प्लस करेंगे तो हमारा FCR बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, जब भी हम अगर इंटीग्रेशन फार्मिंग कर रहे हैं तो इंटीग्रेशन फार्मिंग में FCR और CFCR दोनों का बहुत महत्वपूर्ण रोल रहता है हमारे पेमेंट के बनने में। तो दोस्तों, अगर हमको अगर अच्छा पैसा कमाना है इंटीग्रेशन फार्मिंग में, क्योंकि दोस्तों प्राइवेट फार्मिंग में तो आपका दाना जितना खाया और जितना खर्चा लगा वो आपका पैसा लॉस प्रॉफिट पूरा आप, आपका है, किंतु जो है आ, उसमें भी CFCR मायने रखता है, क्योंकि अगर आपका बॉडी वेट ज़्यादा जाएगा तो आपका प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाएगी। तो वैसे ही इंटीग्रेशन में भी है, अगर आपका बॉडी वेट ज़्यादा रहेगा तो आपका CFCR कम रहेगा, CFCR कम रहे, रहेगा तो आपका पैसा अच्छा बनेगा। तो दोस्तों CFCR का फार्मूला जो है एक सिंपल है, जो एक बार मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ। जो एवरेज वेट, एवरेज वेट में से आप एक्चुअल जो बॉडी वेट है, मैं आपको थोड़ा ध्यान से बताता हूँ कि एवरेज वेट आपका ये, ये दो का स्टैंडर्ड है, दो इसमें से आपने जो जो एवरेज वेट बना उसको घटा दिया, ठीक है। अब उस जो जो घटाया उसमें आप चार से भाग कर देंगे और चार से भाग करने के बाद में उसमें FCR को जोड़ देंगे तो आपका जो है CFCR निकल आएगा। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करना चाहूँगा। धन्यवाद।